नमस्कार, shilpa gupta ki rasoi में आप सभी का स्वागत है। तो आज हम सूजी की बहुत ही झटपट बनने वाली और healthy प्लस टेस्टी भी ये मोमो बहुत लगता है। तो चलिए हम tasty and healthy momo बनाना शुरू करते हैं, जो कि बहुत ही ज़्यादा यम्मी है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो इसे बनाने के लिए हम एक कटोरा सूजी ले लिए, कोई भी सूजी चलेगा, बारीक या मोटा, और सेम मेजरमेंट हमें पानी चाहिए। तो अब एक कढ़ाई लेंगे और उसमें हम पानी डाल देंगे, पानी को उबलने देंगे। तो पानी हमारा उबल चुका है, तो अब हम सारा सूजी डाल देंगे और गैस का फ्लेम पूरा लो कर देंगे। उसके बाद हम इसे अच्छे से चला लेंगे। लो करके गर्म पानी में इस तरह करने से मोमो हमारा बहुत ही सॉफ्ट बनेगा। अगर पूरा बॉयल पानी में नहीं कीजिएगा तो फिर मोमो सख्त हो जाएगा। तो इसलिए आप सूजी जब भी डालें उबलते हुए पानी में डालें और लो फ्लेम पर पाँच मिनट तक इसे चलाते रहे ताकि ये बहुत ही अच्छे से पक जाएगा और जब मोमो तैयार होगा तो बहुत ही सॉफ्ट होगा। तो इसे हम ढक कर के रख देते हैं, तब तक फिलिंग की तैयारी कर लेते हैं। तो एक कटोरा छेना है घर का फाड़ा हुआ, इसके जगह आप पनीर भी कद्दूकस करके ले सकते हैं। एक कटोरा बारीक कटा हुआ प्याज, थोड़ा सा अदरक बारीक कट किया हुआ, हरा मिर्च टेस्ट के अकॉर्डिंग डालिए, जितना पसंद है हम थोड़ा ही डालें, और ज़्यादा से हम धनिया पत्ता डालेंगे, इसका टेस्ट बहुत ही अच्छा आता है। अब टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक डाल देंगे और थोड़ा सा हम इसमें मिक्स मसाला डालेंगे, बस थोड़ा सा टेस्ट के लिए। बाकी इसके बिना भी आप बना सकते हैं या इसके जगह आप मैगी मसाला का भी यूज कर सकते हैं, बहुत ही टेस्टी लगता है। तो इसे हम अच्छे से मिला लेंगे। तो स्टफिंग हमारा रेडी है। तो अब हम तब तक हमारा आटा भी अच्छे से सूजी वाला सेट हो गया है। तो इसे एक बॉल में निकाल लेंगे, हल्का ठंडा भी हो चुका है। तो हमें इसे सख्त आटे की तरह, जिस तरह मैदा का डो तैयार करते हैं उसी तरह हमें इसका भी तैयार करना है। तो अब ठंडे पानी को डाल करके इसे हम अच्छे से गूँथ लेंगे। तो जितना ज़रूरत पड़ेगा हम पानी डाल डाल कर इसे अच्छे से मुलायम करेंगे। इसे हम जितना अच्छा मुलायम गूँथ के तैयार करेंगे उतना ही अच्छा हमारा मोमो बनेगा। तो नमक डालना हम भूल गए थे स्टार्टिंग में, तो अभी हम नमक डाल देते क्योंकि अभी भी गूँथना है तो अच्छे से मिल ही जाएगा। बाकी आप नमक जब सूजी पानी में डालते हैं उसी टाइम डाल दीजिए तो अच्छे से और मिल जाएगा। ऐसे ऐसे भी मिल जाएगा आराम से। तो इस तरह से हम अच्छे से गूँथ कर तैयार कर लेंगे। तो इसी तरह हमें सॉफ्ट आटा चाहिए इसका। तो अब इसका हम लोई कट कर लेंगे। तो छोटा-छोटा लोई हम कट कर लेंगे।
लोई कट करके रखने से फिर बाद में हाथ गीला नहीं होता है और सूखता नहीं है। तो सारा लोई हम तैयार कर लेंगे। अब एक लोई ले करके इसे अच्छे से हम लोई बनाएँगे सॉफ्ट करते हुए और मैदा लगा करके इसे हम पतला बेल लेंगे। तो मैदा की तरह तो बहुत ज़्यादा पतला नहीं हो पाएगा, ट्रांसपेरेंट वाला। फिर भी इसे भी आप अगर अच्छे से आटा तैयार है तो इसे भी बहुत पतला बेल सकते हैं। तो वह उसके बाद हम स्टफिंग डाल लेंगे। जितना आपको स्टफिंग भरना है उस हिसाब से डाल लीजिए। आप पनीर के जगह बंद गोभी का भी बना सकते हैं, शिमला मिर्च वगैरह डाल के। आपको जैसा फीलिंग्स पसंद है। उसके बाद हम इसे अच्छे से फोल्ड करेंगे। तो इस स्टेप का मोमो बहुत ही आसान होता है बनाना। बस हम आगे से थोड़ा मोड़ते जाएँगे, पीछे से दबाते हुए। तो इस तरह मोमो बहुत ही आसानी से तैयार हो जाता है। और गोल वाला करने में थोड़ा बीच में मैदा मैदा या कच्चा टाइप से भी लगता है, इसमें बिल्कुल भी नहीं रहता है, बहुत ही अच्छे से ये पक जाता है। तो देखिए एक हमारा तैयार है, इसी तरह हम दूसरा भी तैयार कर लेंगे। तो मैदा लगा लगा कर इसे हम अच्छे से पतला बेल लेंगे। बस सेम प्रोसेस इसमें भी हम स्टफिंग डालेंगे। तो मैदा का मोमो तो आप लोग कई बार खाए होंगे या हमेशा ही खाते होंगे, जो कि हमारे स्वास्थ्य के लिए अच्छा नहीं होता। मोमो हर किसी को पसंद है, पर मैदे की वजह से थोड़ा हिचकिचाते हैं। तो अब कोई टेंशन नहीं है, आप सूजी से बना करके खाइए, बिल्कुल कुछ खास डिफरेंट नहीं है खाने में, बहुत ही टेस्टी लगता है। तो दूसरा भी हमारा मोमो बन कर के तैयार है। तो इसी तरह हम सारा बना करके तैयार कर लेंगे। तो ये देखिए हमारा तैयार है। तो सारा बना करके तैयार कर लिए। अब एक जाली वाले बर्तन में घी या रिफाइन आप अच्छे से ग्रीस कर लें। उसके बाद हम एक एक करके इसे सेट कर लेंगे। सारा सेट कर लिए। अब एक कढ़ाई में हम दो छोटा गिलास पानी डाल करके हाई फ्लेम पर इसके ऊपर रख देंगे और इसे हम बर ढक देंगे ताकि ये स्टीम बाहर ना आए। और पंद्रह मिनट हम इसे कुक करेंगे हाई फ्लेम पे। मात्र पंद्रह मिनट टाइम से करना है और बहुत ही अच्छे से ये कुक हो जाता है। तो पंद्रह मिनट बाद हम ढक्कन हटा लेंगे। तो ये देखिए हमारा परफेक्ट मोमो तैयार है। अब इसे हम फटाफट सर्व करेंगे। तो ये टमाटर की चटनी है, ये किस तरह बनाएँ ये हमारे यूट्यूब चैनल पे अपलोड है।
तो अब हम सारा मोमो निकाल लेंगे प्लेट में। तो अब अगर आपके बच्चे जिद करते हैं बार बार मोमो खाने के लिए तो आप सूजी का बना करके दे सकते हैं। बहुत ही healthy है, बच्चों को तो बिल्कुल भी पता नहीं चलेगा। आप एक बार ज़रूर ट्राई करें, यकीन मानिए घर में सभी को बहुत ही ज़्यादा पसंद आएगा। मोमो बच्चे बड़े सबको पसंद आता है, तो आप healthy बनाइए, इससे उन उनको पसंद भी आएगा और healthy भी रहेगा। तो ये बहुत ही सॉफ्ट बना है, वाह। तो आप एक बार ज़रूर इस तरीके से ट्राई कीजिए। तो वीडियो कैसी लगी हमें कमेंट्स करके ज़रूर बताएं। वीडियो अगर अच्छी लगे तो प्लीज़ लाइक एंड शेयर करना ना भूलें। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर बेल आइकन ज़रूर दबाएं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।